लक्ष्मीपुर गांव में देव कुमार नाम का आदमी बीबी और दो बच्चों का साथ रहा करता था। लेकिन देव कुमार बहुत ही सुस्त, कामचोर और एक नंबर का झूठा इंसान था और वो बिना मेहनत किए ही पैसा कमाना चाहता था। अगले दिन,
हाँ जी, ज़मीन बेचकर कब तक घर का खर्च उठाएंगे? बच्चे भी बड़े हो रहे हैं। ऐसा ही ज़मीन बेचते रहेंगे तो यह घर भी नहीं रहेगा। आप नौकरी क्यों नहीं कर लेते?
अरे राधा, तुम भी गीता की तरह उपदेश देने लगे। मैं जानता हूं कि मैं क्या कर रहा हूं। मुझे दूसरों का नौकरी करना पसंद नहीं। मैं किसी भी तरह अपने बच्चों का भरण पोषण कर लूंगा, समझी ना?
हमारा पास खेती का बहुत सारा ज़मीन था। हम दोनों खेती करके अपना ज़िंदगी आराम से काट लेते, लेकिन आपने पूरा ज़मीन बेच दिया। अब ये घर बाकी है। अगर ये भी घर बेच देंगे तो बच्चे कहाँ रहेगा?
अरे राधा, तुम चिंता मत करो, मैं किसी भी कीमत पर ये घर नहीं बेचूंगा। तुम खामखा टेंशन लेती रहती हो। इतने कहने के बाद देव कुमार वहां से जाने लगता है। देव कुमार गांव के एक मंदिर के चबूतरे पर बैठकर पैसा कमाने की आइडिया के बारे में सोचता रहता था। बहुत देर सोचने के बाद कि मैं लाला से दो टके ब्याज पर पैसा लाऊंगा और पाँच टके पर लगाऊंगा।
क्या खबर है देव कुमार, बहुत ही चिंता में लग रहे हो राम जी की कृपा से।
अरे लाला, आप मेरा चिंता मत करो, मैं आपसे कुछ मदद की उम्मीद से आया हूँ।
मुझे मालूम है देव कुमार कि तुम घर से बाहर तो निकलते नहीं, तुमने सारी जमीन और जायदाद अपने ऐश और आराम में खत्म कर लिए। मुझे सब मालूम है राम जी की कृपा से।
मेरे गरीबी का मजाक मत उड़ाओ लाला, मैं तुमसे सौदा करने के लिए आया हूँ, उसके सिवा और कुछ भी नहीं, समझे ना?
सौदा? ये कौन सी मुसीबत का नाम है? मैं तुझे कुछ भी मदद नहीं कर सकता हूँ देव कुमार, राम जी की कृपा से, समझ गए ना?
अरे नहीं नहीं लाला जी, आप ऐसा मत करो, मैं बहुत उम्मीद लगाकर आया हूँ आपके पास।
अरे देव कुमार, तुम क्या उम्मीद लगा कर आए हो? मैं कुछ समझा नहीं राम जी की कृपा से।
देखिए लाला जी, मुझे अपना बिजनेस करने के लिए आपसे कुछ पैसे चाहिए ब्याज पर।
अच्छा, तो तुझे सच में पैसा चाहिए, लेकिन तुमने खेती करने की बजाय अपना खेत को टुकड़ों टुकड़ों में बेच दिया। तुम कैसे बिजनेस करोगे शहर जाकर के देव कुमार, हैं? राम जी की कृपा से।
लाला, ये मेरा निजी मामला है, मैं जमीन बेचूं या ना बेचूं इससे आपको कोई लेना देना नहीं।
अरे भाई, तुम यहाँ किस लिए आए हो राम जी की कृपा से?
देखिए लाला जी, अगर आप अभी मुझे पचास हजार रुपये अगर देते हैं तो अगले महीने में मैं आपको डबल करके दूंगा, यानी कि एक लाख दूंगा लाला जी। मंजूर है?
अरे देबुआ, तुम हमको बेवकूफ समझ रहे हो। अरे हम भी मैट्रिक पास हूँ राम जी की कृपा से, समझा ना?
ये मेरा बिजनेस का रहस्य है लाला जी, मैं आपको ये नहीं बता सकता।
अरे नहीं तुम्हारे पास जमीन है ना तो कोई नौकरी है, फिर मैं तुम पर कैसे विश्वास करूं राम जी की कृपा से, बताओ? हाँ?
लाला जी, आप मुझ पर शक करते हैं?
अरे ठीक है ठीक है, लेकिन एक बात मैं बोलूं, मैं दो टको ब्याज लूंगा राम जी की कृपा से।
मुझे मंजूर है लाला जी, आपका पैसा ब्याज सहित समय पर आपको लौटाऊंगा मैं।
लाला देव कुमार को पचास हजार रुपया देता है और कागज पर लिख लेता है।
और घर जाने के बाद, राधा देख, तू मुझे निकम्मा कहकर ताना मारती थी ना, देख देख आज मेरे पास कितना पैसा है, देख राधा देख।
हे भगवान, इतना सारा पैसा कहाँ से लेकर आया आपने?
देखो राधा, मैं ये पैसे अपना बुद्धि और विवेक दोनों इस्तेमाल करके लाया। क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं? मैं कोई गलत काम नहीं करता, समझी ना?
मैं जानती हूँ कि तुम कितने होशियार हो, लेकिन सच बताओ, इतना पैसा कहाँ से लेकर आए हो?
मैं ये पैसा अपने दोस्त के पास से लाया हूँ, दो टके ब्याज पर, समझी ना?
क्या तुम ये घर गिरवी रख दिया? हे भगवान, मैं कहाँ रहूंगी? मेरा बच्चा कहाँ रहेगा?
नहीं नहीं राधा, मैं ये पैसा अपने दोस्त से उधार लाया हूँ और घर भी गिरवी नहीं रखा हूँ मैं।
इसका मतलब तुम अपने दोस्तों को धोखा दिया?
अरे नहीं राधा, मेरे पास एक आइडिया है।
आइडिया? क्या आइडिया है?
देखो राधा, रामू नाम का एक मेरा बचपन का दोस्त है जो पड़ोसी गांव में ही रहता है। मैं ये पैसा उसी का पास लेकर जाऊंगा।
आप रामू के पास पैसा क्यों ले जाते हो? आप जिसका पैसा लिए उसका पैसा वापस कर दीजिए।
देखो राधा, मैं ये पैसा दो टके ब्याज पर लाया और रामू को बोलूंगा कि इस पैसे को गांव में पांच टके ब्याज पर लगा दे। अब बताओ कि हमें कितना टका का फायदा होता है राधा?
मेरी समझ में कुछ नहीं आती है।
अरे राधा, तुम हम पर भरोसा रखो।
ठीक है, लेकिन भगवान के लिए घर मत बेच देना, नहीं तो हमारा बच्चा घर से बेघर हो जाएगा।
अरे राधा, तुम चिंता मत करो, अरे मुझ पर भरोसा तो रखो तुम। इतने कहने के बाद देव कुमार अपने दोस्त रामू के पास जाने लगता है और कुछ ही देर चलने के बाद वो अपने दोस्त रामू के घर पहुंच ही जाता है।
अरे मित्र, बहुत समय हो गया, कैसा चल रहा है सब कुछ?
अरे दोस्त, भगवान की कृपा से मैं आनंदमय हूँ। तुम अपना बताओ, कैसे हो? तुमने शादी भी नहीं की और वो गांव छोड़कर यहाँ चला आया।
मेरा माँ का मन था कि मैं शादी कर लूं, पर मेरा मन नहीं था। और मैं जो काम करता हूँ मैं उसी में खुश हूँ। अरे शादी करके कौन झंझट में पड़ेगा भाई।
अरे तुम अभी तक नहीं बदला रामू।
अरे बताओ मित्र, मैं तुमको क्या सेवा करूं?
देखो दोस्त, मैं तुम्हारे लिए एक नया स्कीम लेकर आया हूँ। मैं गांव का अपना जमीन बेचकर कुछ पैसे लेकर आया हूँ। जो पैसा तुम इस गांव वालों में ब्याज पर लगाओ पांच टके में, और एक टका तुम भी खाओ।
ये सब करना इतना आसान नहीं है दोस्त, लेकिन क्या करूं, तुम मेरे बचपन का दोस्त जो हो। मैं तुम्हारे लिए सब कुछ जरूर करूंगा दोस्त, जरूर करूंगा। तुम जब चाहो अपना पैसा ब्याज समेत वापस ले सकते हो।
अरे वो तो ठीक है दोस्त, पर ये सब कागज पर नहीं लिखोगे क्या?
देखो देव, क्या तुझे मुझ पर भरोसा नहीं? अगर भरोसा नहीं है तो तुम अपना पैसा तुम अपने पास रखो, अगर तुम्हें कोई कागजात की जरूरत हो तो, समझा?
अरे नहीं दोस्त, मैं तो तुमसे मजाक कर रहा था। खामखा तुम टेंशन में पड़ गए। ये लो, ये पैसा रखो।
अरे ठीक है दोस्त, तो फिर मिलेंगे।
रामू को पैसा देता है और अपने घर की तरफ रवाना हो जाता है।
क्या तुम सारे पैसे रामू को दिया है ब्याज पे लगाने के लिए? हे भगवान, अब क्या होगा?
अरे देख लिया ना राधा, अरे पैसे कमाने के लिए नौकरी करने की कोई जरूरत नहीं। अरे पैसे कमाने के लिए तो दिमाग होना चाहिए, दिमाग, मुझ जैसा शातिर दिमाग जो बैठे बैठे पैसा कमा सकते हैं। क्यों राधा, मान गई ना?
मैं बीस साल से देख रही हूँ कि आप कितने बुद्धिमान हैं।
देखो राधा, आज के बाद तुम मेरे पास खड़ी होकर गीता का उपदेश देना बंद कर दो। मैं तुम्हारा उपदेश सुनना भी नहीं चाहता, क्योंकि मेरे पास उतना बुद्धि और ज्ञान है। समझ गई ना?
कड़ी मेहनत से बचने के लिए मनगढ़ंत कहानियाँ मत सुनाओ।
अरे राधा, मैं कुछ ही दिनों में इस गांव का बहुत बड़ा अमीर आदमी बनने वाला हूं, समझी ना? और इसी तरह छह माह बीत जाता है और लाला देव कुमार के घर पहुंचता है अपना पैसा वसूलने के लिए।
अरे देव कुमार, तुमने पैसा अभी तक क्यों नहीं दिया मुझे? अरे पैसा लेते वक्त तो बहुत लंबा लंबा छोड़ रहा था, अभी हवा निकल गई का राम जी के कृपा से?
अरे लाला जी, आपका पैसा अगले दस तारीख को मैं ब्याज समेत लौटा दूंगा।
तो ठीक है, अगले दस तारीख का अगर मेरा पैसा नहीं मिला तो घर से तुम्हारे बाल बच्चे को बाहर निकाल कर घर पर कब्जा कर लूंगा राम जी की कृपा से।
अरे नहीं नहीं लाला, मैं अगले दस तारीख को आपका पैसा ब्याज समेत लौटाऊंगा।
ठीक है देव कुमार, मैं अभी चलता हूँ, अगले दस को आऊंगा राम जी की कृपा से।
मैं कभी नहीं सोच सकती थी कि तुम इतना बड़ा झूठे और फ्रॉड हो।
अरे राधा, तुम फालतू का टेंशन ले रही हो, समझी ना?
तुमने बोला था कि पैसा मेरा दोस्त ने दिया है, लेकिन तुमने लाला से पैसा लिया घर गिरवी रख के।
अरे राधा, तुम चिंता मत करो, मैं अभी जाकर रामू के पास से पैसा लेकर आता हूँ और लाला की मुंह पर मारूंगा ब्याज समेत, समझी ना? इतना कहकर रामू के पास जाने लगता है, लेकिन रामू का घर पर ताला लगा देखकर वो पड़ोसी से पूछता है, अरे भाई साहब सुनिए जरा, अरे आप जरा बताएंगे मुझे कि रामू के घर के दरवाजे पर ताला क्यों लगा है? मैं जवाब देते देते थक चुका हूँ, रामू के बारे में मुझसे मत पूछो भाई। अरे क्यों, क्या हुआ? अरे रामू ने न जाने तुम जैसे कितनों से उधार लिया है और रातों रात फरार हो गया। लगता है उसमें से एक तुम भी हो। मैं तुम जैसे जैसे को जवाब देते देते थक चुका हूँ, बेहतर होगा कि तुम यहाँ से चले जाओ। देव पड़ोसी का बात सुनकर चुपचाप घर की तरफ चल पड़ता है। अगले दिन लाला गांव का मुखिया को लेकर देव कुमार का घर पहुंचता है पैसा वसूलने के लिए। अरे मुखिया जी, मैं सबक सीख गया, मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है मुखिया जी। देखो देव कुमार, तुम बिना मेहनत का पैसा कमाना चाहता था, तुमने लाला जैसा सीधा साधा आदमी को धोखा देकर पैसा लिया और तुम्हारा दोस्त ने तुम्हारा साथ वैसा ही किया। तुमको मालूम है देव कुमार, एक कहावत है, जो जैसा करेगा वो वैसा ही भरेगा, समझ गया? अरे मुखिया जी, मैं समझ गया। आज के बाद मैं पैसों के लिए किसी को भी धोखा नहीं दूंगा और मन लगाकर मेहनत और मजदूरी करूंगा मुखिया जी।
ठीक है, अभी तो खाली कर दो राम जी की कृपा से। है
लाला जी, मैं मुखिया जी को साक्षी रखकर इस घर को खाली कर रहा हूं। जिस दिन मैं पैसा लेकर लौटूंगा उस दिन ये घर मैं वापस लूंगा आपसे। अभी जा रहा हूं।
तभी देव कुमार राधा को लेकर अपने दोनों बच्चे का साथ वहां से चल पड़ता है शहर की तरफ काम की तलाश में।